सब्सक्राइब करें Shri Chinmayanand Bapu Ji के YouTube channel को और हमारे वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकॉन को दबाना न भूलें।
कहा ब्राह्मण देव, हकीकत यह है मैं भी रुक्मिणी से ऐसा ही प्रेम करता हूं। मेरा तो प्रेम आपने सुना ही नहीं, ये तो रुक्मिणी का प्रेम है ना। मेरी दशा तो यह है ब्राह्मण देव, दिन रात उसके ही सपने देख रहा हूं मैं एक महीने से। न भूख लगती है, न प्यास लगती है, न नींद आती है, बस रुक्मिणी रुक्मिणी दिखाई देती। तो ब्राह्मण देव ने कहा, प्रभु एक बात पूछूं, आप कहते हैं नींद नहीं आती है, जब नींद नहीं आती तो सपने कहां से आते हैं प्रभु? भगवान हंसने लगे, हम जो जो समझना है समझो, लेकिन होता ऐसा ही है। और आधी रात को ही भगवान ब्राह्मण देव को रथ पर पीछे बिठाए, स्वयं सारथी बने और क्या तेज रथ चलाई है गोविंद ने। सुबह होते होते भगवान पहुंच गए कुंडिनपुर। भीष्मक सभी बड़े बड़े राजा महाराजाओं के स्वागत कर रहे थे। जब गोविंद दिखाई दिए, आहा, भीष्मक देखते रह गए गोविंद को। मन ही मन सोचा, काश इनके साथ मेरी बेटी का ब्याह हो जाता। गोविंद ने हम मुस्कुराते हुए कहा, ससुर जी तथास्तु, ऐसा ही होगा, इसलिए तो आया हूं। यहां शिशुपाल मंडप में पूजन करवा रहा था, उसके कान में किसी ने कहा कि पता है कृष्ण भी आया। हाथ से फूल गिर गया। शिशुपाल घबरा गया। पंडितों ने पूछा क्या हुआ? अरे बोले क्या हुआ, तुमको नहीं पता है क्या हुआ? वो जो शादी में आया है ना, मैं जानता हूं उसको, एक नंबर का चोर है, बचपन से चोरी की बड़ी बुरी आदत है उसमें, यहां क्यों आया? कहीं रुक्मिणी को चुराने तो नहीं आया? ब्राह्मणों ने कहा तुम नारियल पकड़ करके बैठो, घबराओ मत। यहां माता रुक्मिणी मंडप की ओर चलने के बजाय मंदिर की ओर चली हैं पूजन के लिए। 10,000 सैनिकों के बीच में मंदिर का द्वार खोला गया। कात्यायनी मां की पूजा करने के लिए प्रवेश करती हैं मंदिर के भीतर, और भगवान कृष्ण भी रथ लेकर के मंदिर के पीछे आ गए। जैसे ही माता रुक्मिणी अंदर गई पूजन करने, और बड़े भाव से पूजन कर रही हैं, द्वारिकाधीश उतरे। सैनिकों ने देखा, ए, कौन हो तुम, यहां कहां? साथियों पकड़ो, मारो। और ऐसे कहते हुए सैनिक दौड़े।
गोविंद वहां खड़े हुए, सैनिकों की ओर प्रेम भरी दृष्टि से देखा और थोड़े मुस्कुरा दिए। आहा, गोविंद का मुस्कुराना तो जुल्म हो गया। सैनिक वहीं के वहीं रुके रह गए। ठहरो ठहरो भैया ठहरो, मारो मत इनको, देखो तो क्या मुस्कुरा रहा है। एक ने कहा भैया मैं तो इसकी चाल पर फिदा हो गया, क्या बढ़िया चल रहा है। और भगवान धीरे धीरे चल रहे। एक ने कहा अरे गले वाली माला देख, क्या महंगी माला पहना है, कौस्तुभमणि की माला। एक ने कहा भैया मैं बताऊं, मैं तो इसकी मुस्कान पर मर मिटा, क्या मुस्कुरा रहा है। सैनिकों की ओर देखते देखते भगवान आगे बढ़ रहे, मंदिर के भीतर प्रवेश कर गए। सैनिकों ने कहा कि आहा चलता कितना बढ़िया है, देखो तो। इतने में भगवान रुक्मिणी का हाथ पकड़ करके बाहर आ गए। सैनिकों ने कहा अरे देखो भैया क्या बढ़िया जोड़ी लग रही है, एक श्याम एक गौर। भगवान रुक्मिणी को लेकर के दौड़े भागे। सैनिकों ने कहा अरे देखो तो दौड़ता कितना बढ़िया है, क्या दौड़ लगाई है दोनों ने। दौड़े जा रहे भगवान कृष्ण और रुक्मिणी। सैनिक लोग देखते रह गए, आनंदित हो रहे हैं। वैसे धीरे धीरे चलोगे तो फिर हो गया। बैठो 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 बैठो। अब सैनिकों को ध्यान आया, जब भगवान रथ पर बिठाए और रथ लेकर के जब भगवान चलाए हैं, थोड़ी देर में तो भगवान का रथ हवा में बातें करने लगा, क्या रथ चलाई है प्रभु ने। जब ये समाचार शिशुपाल को पता चला, रुक्मी को पता चला, रुक्मी ने कहा कि मित्र तुम चिंता न करो, मैं मेरी बहन को लेकर के वापस आऊंगा, नहीं ला पाया तो मैं अपना मुंह नहीं दिखाऊंगा। शिशुपाल ने कहा जल्दी जा भाई। जरासंध इत्यादि राजाओं को लेकर रुक्मी आया है, भगवान कृष्ण के पीछे भागे जा रहे हैं प्रभु। और बीच रास्ते में रुक्मी ने भगवान को रोक लिया, ठहरो द्वारिकाधीश, तुम मेरी बहन को लेकर इस प्रकार नहीं जा सकते हो। द्वारिकाधीश का रथ रुक गया। पीछे मुड़कर देखा जरासंध खड़ा है। जरासंध ने कहा ओहो तुम द्वारिकाधीश हो, हाँ?
मैंने तो सोचा था गुफा में जलकर मर गए होगे, जिंदा हो। हाँ, और आजकल ये काम कर रहे हो, लड़की भगाने वाला, शर्म नहीं आती? खैर हर बार तो तेरा भाई होता था इसलिए तू बच जाता था, आज तू नहीं बचेगा, अकेला है बेटा। कहा अपने साथियों से कि आक्रमण करो इसके ऊपर। अकेला पाकर असुरों ने घेर लिया द्वारिकाधीश को। लेकिन जैसे ही आक्रमण करने लगे ना, कृष्ण के रथ के पीछे उसी समय एक आवाज सुनाई दी, दाऊजी महाराज की जय, द्वारिकाधीश की।
जी की जय, ईश की जय,
कन्हैया ने पीछे मुड़कर देखा, एन वक्त पर सेना लेकर के दाऊ भैया पहुंच गए।
जय हो।
कन्हैया एकदम मुस्कुराए, दाऊ भैया आप? ये होता है बड़ा भाई। हाँ, छोटे भाई पर मुसीबत आई और उस वक्त बिल्कुल खड़ा। दोनों भाइयों ने मिलकर के बड़ा भीषण युद्ध किया है। सब वहां से भाग खड़े हुए और रुक्मी भी लौट कर न गया, बीच में भोजकट नाम का नगर बसाकर वहां रुक गया। फिर भगवान रुक्मिणी को लेकर आते हैं। द्वारिकापुरी पहुंचने से पहले माधोपुर में एक छोटा सा गांव आता है माधोपुर, वहां मंडप बनाया गया है और वहां बड़े भाव के साथ दोनों का विवाह संपन्न हुआ है। माता रुक्मिणी दुल्हन बनी, भगवान द्वारिकाधीश दुल्हे सरकार बने। वैसे भी कन्हैया हमारा बहुत सुंदर लगता है, आज दुल्हा बनकर तो आहा करोड़ों करोड़ों कामदेव न्यौछावर हो जाएं। दुल्हा बनकर के भगवान चले हैं मंडप की ओर। आइए हम सब भगवान की शादी में शामिल होते हैं। शादी गुजरात में हुई है ना, इसलिए गुजराती भाषा में। आवे छे ने आवे छे मारो बालो परनवा आवे छे, आवे
ओ आवे छे ने आवे छे मारो बालो आवे छे।
मारो बालो परनवा ए आवे छे ने आवे छे मारो बालो परनवा आवे छे।
जय हो। ओ आवे छे ने आवे छे मारो बालो परनवा आवे छे।
आनंद आनंद आज थयो छे,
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 आनंद आनंद आज थयो छे।
आनंद आनंद आज थयो छे।
ए मारा हैयाने हर्षावे छे, मारो वालो परनवा आवे छे, मारा
जय हो। ओ मारा हैया ने हरे खावे छे, मारो बालो परवा आवे छे।
आवे छे ने आवे छे जी आवे छे,
आवे छे ने आवे छे,
मारो वालो परनवा आवे छे, मारो।
मारो बालो परनवा आवे छे।
सभी लोग भगवान द्वारिकाधीश के दर्शन कर रहे हैं। मंडप में भगवान का प्रवेश। माता रुक्मिणी भी दुल्हन बनकर के आई हैं, स्वयं जगदम्बा की तरह सज करके आई हैं। बोलिए रुक्मिणी मात की, द्वारिकाधीश की, नमः पार्वती पतये हर हर।
हर हर महादेव।
और उसके बाद ब्राह्मणों ने वैदिक रीति से हरि ओम गणानां त्वा गणपतिगुं हवामहे, प्रियाणां त्वा प्रियपतिगुं हवामहे, निधीनां त्वा निधिपतिगुं हवामहे, वसो मम आहमजान गर्भतमा तुमजासि गर्भतम्म अम्बे अम्बिके बालिके नमानयति कसन सतस सुखः सुभद्रिकां काम्बीलवासिनीम् इत्यादि मंत्रों के द्वारा वैदिक रीति से भगवान का विवाह धूमधाम से संपन्न हुआ। और इसी के साथ आज की कथा भी यहाँ पर विराम ले रही है। रुक्मिणी माँ के मंगल में विवाह के अवसर पर आप सभी लोगों को मेरी व्यासपीठ से बहुत बहुत बधाई हो, बधाई हो, बधाई हो।
सब्सक्राइब करें Shri Chinmayanand Bapu Ji के YouTube channel को और हमारे वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकॉन को दबाना न भूलें।